आजकल बरसात का मौसम जारी है, ऐसे में घरों में मच्छरों का पनपना कुछ ज़्यादा ही देखा जाता है। बारिश के मौसम के दौरान लोगों को चिकनगुनिया, मलेरिया, डेंगू जैसे कई सारे ऐसे बुखार झेलने पड़ते हैं जो मच्छर के काटने से होते हैं। पर इन सभी में से एक ऐसी बीमारी है जिसमें आपको हद से ज़्यादा जोड़ों का दर्द महसूस होता है। तो चलिए आज की वीडियो में जानते हैं कि आखिर कौन से मच्छर के काटने से ये बीमारी फैलती है और आखिर इसका इलाज क्या है। नमस्कार, मैं हूं आप सभी के साथ कृतिका। हम बात कर रहे हैं चिकनगुनिया की। जी हाँ, चिकनगुनिया एक वायरल बीमारी है जिसके लक्षण डेंगू के लक्षण से बहुत हद तक मिलते जुलते हैं। ये बीमारी एशिया और अफ्रीका महाद्वीप के देशों में बहुत ज़्यादा पाई जाती है क्योंकि ये मच्छरों के काटने से फैलता है। चिकनगुनिया मच्छरों के काटने से होने वाली एक वायरल संक्रामक बीमारी है जो संक्रमित मच्छरों द्वारा मनुष्यों में फैलती है। चिकनगुनिया बीमारी अब्रो वायरस के कारण होता है जो कि अल्फा वायरस परिवार का माना जाता है। सामान्य रूप से मच्छर के काटने के तीन से सात दिनों के भीतर चिकनगुनिया की शुरुआत हो जाती है। इस वायरल संक्रमण में तेज बुखार और जोड़ों या मांसपेशियों में दर्द उठ जाता है। डॉक्टर्स का कहना है कि अगर किसी व्यक्ति को चिकनगुनिया हो जाता है तो उसके पुराने जितने भी जोड़ों के दर्द हैं वो सब उभर कर आ जाते हैं। अब इसका लक्षण क्या है? देखिए, डेंगू मलेरिया की तरह इसके लक्षण दो से तीन दिनों में दिखना शुरू हो जाते हैं, जिनमें थकान, सिर दर्द, कमजोरी, उल्टी, चक्कर आना, जी मिचलाना, जोड़ों में दर्द, अचानक तेज बुखार और चकत्ते और दाने भी महसूस हो सकते हैं। ऐसे में आपको नारियल पानी, हरे पत्तेदार सब्जियां, पपीते के पत्तों का रस, विटामिन सी से भरपूर आहार और दलिए का सेवन करना चाहिए। वहीं चिकनगुनिया में बुखार सामान्य रूप से दो से तीन दिनों तक रहता है। इसके बाद बुखार कम हो जाता है या पूरी तरह से ठीक हो जाता है, लेकिन ये डिपेंड करता है व्यक्ति के इम्यूनिटी सिस्टम पर। अगर उसकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी तब वो जल्दी रिकवर कर जाएगा, लेकिन जोड़ों के दर्द की समस्या कुछ लंबे समय तक या महीनों तक बनी रहती है। चिकनगुनिया में शुरुआती इलाज के लिए बुखार, सूजन और जोड़ों या मांसपेशियों में दर्द कम करने वाली दवाइयों की सलाह दी जाती है। साथ ही रोगी को ज़्यादा से ज़्यादा तरल पदार्थों के सेवन और आराम करने की हिदायत भी दी जाती है। फिलहाल आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। और भी ऐसी स्टोरीज़ को देखने के लिए आप जुड़े रहिए हमारे साथ। तब तक के लिए नमस्कार।